कवर्धा राजपरिवार की दिवंगत राजमाता शशी प्रभादेवी का गुरुवार को दशकात्र कारिक्रम था इस मौके परपदेश की स्वास्थमंत्री टी एस सिहंदेव कवर्धा पहुंचे और कारिक्रम में शामिल हुए इस दोरान उन्होंने मीडिया को कई मसलों पर जवाब भी दिया उन्होंने जेसी सीजे विधायकों के कॉंग्रेस में शामिल हुने पर कहा कि जेसी सीजे पार्टी विप्रित समय में बनी थी इसकी अगवाई स्वर्गिय अजित जोगी ने की थी सभवाविक है कि समय के साथ सफलता नहीं मिलती है तो उनका आखार छोटा हो जाता है एक तरह से अपने निकट के लोगों के साथ उन्होंने अपना दल बनाया था जोगी जी के जाने के बाद सभवाविक है फर्क पड़ेगा बीच में कॉंग्रेस में शामिल होने की बात होती थी अब अपना अस्तित्व बनाने की बात हो रही है रेडू जी ने इस पश्ट कह दिया है कॉंग्रेस में नहीं जाओंगी मरवाही चुनाव में भाजपा को भी समर्थन दिया है ये वही भाजपा हैं जिसने उनकी जाती के मामले में सबसे पहले पहल किया था यहां समय के साथ संबंध बटे हैं जहां तक विधायकों के शामिल की बात है इसे लेकर पार्टी में असहमती बनी थी कारेकरता तो बहुत शामिल हुए हैं सरकार में जैसा भी चले हमेशा सुधार की गुंजाइश होती है दिल मांगे मोर रहता है हमने इतना किया है और करना है हम इतना कर पाए है और आगे और करना है कहीं कमी है कोई गलती हो रही उसे जानकर सुधारना है यह सतक तक्रिया है हमारी सरकार की कोशिश है कि अधिक से अधिक राहत हम लोगों को पहुचा सके कवर्धन मेडिकल कॉलेज बनाने को लेकर कहा कि यूपीय की सरकार जब केंद्र में थी तो उन्होंने एक निर्णय लिया था कि देश के हर जीले में एक मेडिकल कॉलेज खोलने की बात थी जैसे अभी गाउं गाउं नल की योजना च आगे थे आने वाले समय में हम जगा तलाश कर रहे हैं प्रदेश में 11 लोग सभाशेत्र हैं जिसमें 9 में मेडिकल कॉलेज और 2 में नहीं है कवर्धा जानजगीर और कोरिया में मांग उठ रही है आज ही वरिष्ट अधिकारियों से बात की है और आने वाले समय में हम करेंगे बिरु रिपोर्ट जे न्यूस कवर्धा